हमारे लिए यह जानना बेहद दिलचस्प होगा कि 2018 में बॉलीवुड के कौन कौन से स्टार्स कुंवारे से शादीशुदा बन गए। जी हाँ, कई स्टार्स के लिए 2018 का वर्ष बेहद लकी साबित हुआ। वे कुंवारे से शादीशुदा हो गए। 8 मई को सोनम कपूर ने शादी कर ली और वे बन गई मिसेस आनंद आहूजा। अनिल कपूर की बेटी सोनम कपूर ने अपने अभिनय से अपना एक अलग ही स्थान बॉलीवुड में बनाया और उन्होंने आनंद आहूजा से शादी करके अपना परिवार बसाना शुरू कर दिया। इसी तरह एक दिसंबर को प्रियंका और निक बन गए हम सफर। यह शादी वर्षों तक याद की जाएगी। इसका एक कारण यह है कि यह जोधपुर के उम्मेद पैलेस भवन में हुई और इसे दुनिया भर के टेलीविजन चैनल ने कवर किया। सबसे बड़ी बात यह थी कि दिल्ली में जो इस शादी का आयोजन हुआ था, उसमें भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी शामिल हुए, इसीलिए यह शादी भी बेहद यादगार बन गई। कॉमेडी कलाकार कपिल ने गिन्नी के साथ 12 दिसंबर को शादी कर ली। उन्होंने अपनी गर्लफ्रेंड गिन्नी चतरथ के साथ शादी की और कपिल ने ही यह बात बताई कि 2005 में आईपीजे कॉलेज में जब ऑडिशन देने आई थी, वहीं से कपिल की गिन्नी से मुलाकात हुई। कपिल तभी से उनके आशिक हो गए थे। बॉलीवुड की स्टार्स नेहा धूपिया ने भी अभिनेता अंगद बेदी के साथ इसी साल शादी कर ली और वे मां भी बन गई। हिमेश रेशमिया, जो कि मशहूर सिंगर हैं, उन्होंने भी अपनी शादी मना ली। एक्ट्रेस सोनिया कपूर के साथ उन्होंने 12 मई को शादी कर ली। इसके पश्चात टीवी कलाकार गौरव चोपड़ा द्वारा हितिशा से शादी की गई। अभिनेत्री रूबीना मलिक ने भी अपने long time boyfriend Abhinav Shukla के साथ शादी कर ली। मिथुन चक्रवर्ती के बेटे भी विवाह में बंध गए। मिमोह चक्रवर्ती ने एक समारोह में मदलसा शर्मा से शादी की और फिल्म अभिनेता तथा फिल्म वीरे दी Wedding में करीना कपूर के पति बने सुमित व्यास ने टीवी एक्ट्रेस एकता कोल के साथ शादी कर ली। इसी तरह बॉलीवुड अभिनेत्री युविका चौधरी द्वारा भी प्रिंस नरूला से शादी कर ली गई। तो कुल मिलाकर 2018 का यह वर्ष अनेक व्यक्तियों के लिए, बॉलीवुड स्टार्स के लिए बेहद लकी रहा और वे शादी के बंधन में बंध गए। अब एक नई खबर यह आ रही है कि रणवीर और दीपिका की शादी को लेकर भी यहाँ पर बात करना जरूरी है, जिन्होंने 14 और 15 नवंबर को इटली में शादी की, जिसमें दोनों परिवारों के लोग शामिल हुए थे। यह शादी भी बेहद चर्चा का विषय बनी रही। इस तरह से कुल मिलाकर दो शादियां बेहद चर्चित रही, रणवीर और दीपिका तथा प्रियंका और निक जोनस की।